बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का। आज की ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है class 12th के political science सब्जेक्ट के लिए। इसमें हम बात करेंगे आपकी सेकंड बुक जिसका नाम है स्वतंत्र भारत में राजनीति, इसके चैप्टर नंबर 5 के बारे में, जिसका न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग जो नाम रखा गया है वो है भारत में दल और दलीय व्यवस्था। ठीक है बच्चों, नए सिलेबस के अकॉर्डिंग चैप्टर का नाम है। ओके, तो आज के इस एपिसोड में हम इस चैप्टर से संबंधित आपके बोर्ड के एग्जाम के बिहाफ पे जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर आपके निकल सकते हैं उनको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और ये वे क्वेश्चन होंगे बच्चों जो आपसे हर बार इस चैप्टर से पेपर में पूछे ही पूछे गए हैं, यानी कि प्रीवियस ईयर के बोर्ड एग्जाम में इस चैप्टर से जो क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुके हैं, रिपीटेड क्वेश्चन है, उनको डिस्कस करेंगे। हर एक क्वेश्चन आंसर आपको अच्छे तरीके से समझाया जाएगा। बस आपको करना क्या है कि आपको वीडियो को पूरा एंड तक देखना है और एंड तक देखने के बाद में आप ये पाओगे कि हाँ भाई वाकई में मेरे एग्जाम के लिए, बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत बढ़िया तैयारी हो गई। ठीक है, और ये वीडियो हिंदी मीडियम के लिए बच्चों के लिए भी होगी और इंग्लिश के लिए। ठीक है भाई, चलिए ये हो गया हमारा एक मिनट का इंट्रोडक्शन, क्योंकि इंट्रोडक्शन देखना जरूरी होता है ताकि बच्चों को पता चल जाए कि आज हम पढ़ेंगे क्या। ओके, देखिए सबसे पहला जो प्रश्न है ये हमारा 2 मार्क्स का आता है और जनरली आप सभी को पता भी होगा और आता भी होगा आंसर, लेकिन यहाँ पे कुछ आपको नया बताऊंगा मैं, ठीक है ना, जो आंसर आपको पता है उसमें आपको नई चीजें बता दूंगा। देखिए प्रश्न क्या है कि लाल बहादुर शास्त्री जी के काल की दो चुनौतियां लिखिए। 2 मार्क्स का प्रश्न है, दो ही चुनौतियां हैं और मेनली आप सभी बच्चों को दो चुनौतियां पता ही होंगी, ठीक है, बट चुनौतियां दो नहीं, 3 4 5 भी चुनौतियां थी। मैं आपको 3 बताऊंगा, एक दो और बता दूंगा, अभी देख लेना। तो सबसे पहली चुनौती जो आपको पता है वो ये है कि भाई मानसून की असफलता के कारण खाद्यान्न संकट, क्योंकि मानसून जो है हमारी कृषि का 95% जो पार्ट है वो मानसून पर आधारित है, ठीक है ना। तो इसीलिए ये कहा जाता है कि मानसून जब असफल हुआ शास्त्री जी के काल, काल में तो कृषि में उत्पन्न नहीं हुआ अनाज वगैरह, तो इससे खाद्यान्न संकट हो गया, ठीक है। दूसरा यहाँ पे ये कि भाई भारत पाकिस्तान का युद्ध हो गया 1965 का, ठीक है, ये आप सभी को पता है। लेकिन तीसरा पार्ट कि भारत चाइना का जो युद्ध होता है 1961, बेसिकली 61 नहीं 62 है, ओके। तो 1962 का भारत चाइना का जो युद्ध हुआ था उसकी वजह से भारत की जो आर्थिक स्थिति थी, ठीक है ना, भारत की जो रक्षा शक्ति थी और भारत की जो सैनिक स्थिति वो बहुत ही ज्यादा कमजोर हो गई और यही स्थिति हुई भारत पाक युद्ध में। तो इसकी स्थिति से उभरना ये भी एक बहुत बड़ी चुनौती थी, ठीक है ना। तो टोटल 4 चुनौतियां आप यहाँ पे लिख सकते हो, ओके। अब नई चीज आपको बताता हूँ। 2 मार्क्स में प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि लाल बहादुर शास्त्री जी की जो मृत्यु थी वो कब और कहां हुई थी, ठीक है भाई। तो आप सभी को पता है कि 1965 का जो भारत और पाक का जो युद्ध हुआ था, ठीक है ना, 1965 का भारत पाक युद्ध जो कि 10 जनवरी बेसिकली मतलब 1965 में हुआ था, डेट नहीं पता। अगर हाँ आपको पता है कि एक्यूरेट किस डेट को हुआ था, ठीक है ना, तो आप बता सकते हैं क्वेश्चन में 1 डाल के कि भारत पाकिस्तान जो 1965 एक्चुअल में किस डेट और मंथ में हुआ था, अगर आपको पता है तो बता सकते हैं, ठीक है ना।
ओके, और हाँ देखो, जब युद्ध समाप्त हो जाता है तो युद्ध को ऐसी स्थिति आगे ना बने, युद्ध को पूरी तरीके से खत्म करने के लिए 10 जनवरी 1966 को ताशकंद में एक युद्ध की समाप्ति के सिलसिले में क्या हुआ कि सब बेसिकली क्या किया गया, समझौते पे हस्ताक्षर किए गए, ठीक है। भारत की तरफ से कौन सा, कौन, कौन थे बेसिकली लाल बहादुर शास्त्री जी, ठीक है। और पाकिस्तान की तरफ से उनके जो राष्ट्रपति थे तत्कालीन मोहम्मद अयूब खान, ठीक है ना, ये उस समय के राष्ट्रपति रहे होंगे, ठीक है ना। तो बेसिकली इनके बीच में और लाल बहादुर शास्त्री जी के बीच में ताशकंद समझौता हुआ। ताशकंद की अगर हम स्थिति देखें तो पहले ये सोवियत संघ में था इनके समय में, लेकिन वर्तमान में सोवियत संघ हट चुका है, खत्म हो चुका है, अब रूसी रूसी उसका उत्तराधिकारी बन चुका है। तो ऐसे में वर्तमान में उज्बेकिस्तान की राजधानी बन चुका है, ठीक है। और ताशकंद में आखिर इनकी मृत्यु हुई कैसे, ये वाकई में आज तक एक रहस्यमयी बात, ठीक है ना बच्चों। चलिए देखिए, मैं आपको थोड़ा डीपली समझा देता हूँ, लेकिन कॉन्सेप्ट आपका अच्छे से क्लियर कर देता हूँ, ठीक है बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के यहाँ से देख सकते हैं कि write two challenges of Lal Bahadur Shastri era. तो लाल बहादुर शास्त्री जी के एरा में many of the challenges are become one of the most three are here and death and what about the Tashkent, ये आप यहाँ पे समझ सकते हैं, ओके बच्चों। वेल, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन ये है कि भाई चौथे आम चुनाव तक देश में किस तरीके के बदलाव आ चुके थे। चौथे आम चुनाव का मतलब क्या है? चौथे आम चुनाव का मतलब है कि 1967, ठीक है ना, 1967 ये जो चुनाव हुए थे, चौथे आम चुनाव जिसमें लोकसभा राज्यसभा के चुनाव हुए थे, तो ऐसे में क्या-क्या चेंजेस इससे पहले इंडिया में हो चुके थे, ठीक है ना। और यही वो क्वेश्चन है जो आपसे पूछा जा जाता है कि 1960 के दशक को, ठीक है ना, 1960 के दशक को भारतीय राजनीति में एक खतरनाक दशक क्यों कहा जाता है, यही वो क्वेश्चन है आपका, ठीक है ना। तो अब आपको समझ में आएगा एक क्वेश्चन को कैसे कैसे पूछा जा सकता है। आइए ध्यान से समझते हैं क्यों कहा जाता है या फिर क्या बदलाव हो चुके हैं। तो भैया सबसे पहला तो ये था कि दो प्रधानमंत्री की मौत, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू जी की मौत 1944 में हो गई थी, ठीक है, 1944 में। इनके बाद में प्रधानमंत्री बनते लाल बहादुर शास्त्री, इनकी मौत 1966 में हो जाती, एक सेकंड, उन्नीस सौ, बेसिकली ये चौसठ है, ठीक है ना, जवाहरलाल नेहरू जी का चौसठ है बेसिकली, ठीक है, छियासठ में लाल बहादुर शास्त्री, दो साल का डिफरेंस है बेसिकली, ठीक है। दूसरा, जो नए प्रधानमंत्री थे ये कम अनुभवी थे। नए प्रधानमंत्री कौन थे 1966 में? वो थी इंदिरा गांधी, ठीक है ना। तो लोगों का मानना था कि ये प्रधानमंत्री कम अनुभवी हैं, ठीक। तीसरा ये था कि दो युद्धों के दौरान, एक तो 1961 कह सकते हो, 62 कह सकते हो, भारत चाइना और भारत पाकिस्तान का जो युद्ध हुआ था, इसकी वजह से जो सैन्य खर्चा भारत का बढ़ा, रक्षा उत्पाद जो बढ़ा, भारत की जो स्थिति पहुंची, ये एक सबसे बड़ा कारण बन जाता है। और चौथा तो भाई एकदम सिंपल सा है कि क्या हुआ था हम सभी को पता है कि मानसून की असफलता हुई थी। अब जब मानसून असफल होगा तो बेसिकली क्या पड़ेगा, सूखा पड़ेगा। सूखे से खेती में जो पैदावार है वो नहीं होगी क्योंकि सिंचाई नहीं मिलेगी। और जब खेती में पैदावार ही नहीं होगी तो खाद्यान्न तो मिलेगा नहीं, अनाज मिलेगा नहीं खाने के लिए, तो क्या होगा, खाद्यान्न संकट उभरेगा। अब खाद्यान्न संकट उभरेगा तो भारत कुछ ना कुछ तो करेगी गवर्नमेंट की, कहीं ना कहीं से तो मंगाएगी। तो भाई उन्होंने क्या किया, अनाज मंगाया विदेश से, लेकिन विदेश के लिए चाहिए था डॉलर या फिर जो कंट्री जो करेंसी होती है वो चाहिए थी, तो ऐसे में हमारे पास वो भी कमी हो गई। एक तरीके से भारत की पूरी अर्थव्यवस्था इस समय चरमरा उठी थी, ठीक है ना। इसको एक देसी लैंग्वेज में ऐसे बोल देते हैं, ठीक है ना। एंड देन पांचवा पार्ट कि जब हमारे पास विदेशी मुद्रा नहीं रही तो अमेरिका ने हमारे साथ व्यापार करने के लिए एक शर्त रखी। क्या शर्त रखी कि हम आपसे व्यापार तो कर लेंगे अनाज के लिए, लेकिन उसने कहा कि हमारा जो एक अमेरिकी डॉलर है ना, इसके लिए आपका जो रुपया पांच है, इससे आपको सात रुपए करना पड़ेगा। यानी कि क्या हुआ, पैसा और गिर गया डॉलर के मुकाबले में। क्यों भाई? क्योंकि अगर हम उस समय अनाज अमेरिका से नहीं लेते तो भारत में खाद्यान्न संकट की वजह से हजारों लाखों की संख्या में लोग मारे, ठीक है। और आज के टाइम पे आप देखेंगे तो one dollar is equal to चलता है अस्सी I N R, ठीक है ना, is equal to eighty one I N R. अभी तक बयासी नहीं गया है, लेकिन बहुत जल्दी ये चला जाएगा जिस तरीके से डॉलर जो है वो आगे बढ़ता जा रहा है, ठीक है भाई। तो हमें अपनी करेंसी को आगे बढ़ाना चाहिए इंडियन रुपीज। बाकी और भी यहाँ पे बदलाव आए थे, जिसमें ये है कि खाद्यान्न की कमी तो हो ही गई थी, इससे क्या हुआ भाई कि महंगाई बढ़ गई बहुत ज्यादा। जहाँ पे एक रोटी पहले जो होती है मजदूरों के लिए मान लेते हैं वो दस रुपए की थी, अब वो एक रोटी आपको सौ रुपए की मिलती है। अगर आप करंट में देखेंगे तो पाकिस्तान में जो आटा है वो आपको सौ रुपए किलो देखने को मिलेगा, ठीक है ना। पाकिस्तान में पहले, अभी से ठीक एक से एक साल पहले की बात है कि आटा जो था वो पचास किलो के पचास रुपए के हिसाब से था या फिर चालीस रुपए के हिसाब से था, लेकिन वर्तमान में वहां पे फूड क्राइसिस इतना ज्यादा हो गया है कि आटा सौ रुपए किलो तक पहुंच गया, इसीलिए वो हर देशों से मदद मांगता हुआ फिर रहा है। ये बातें आ जाती है, ठीक है। हालांकि पाकिस्तान हमेशा ये कहता रहता है कि हम रक्षा के मामले में हर एक मामले में आगे, लेकिन आर्थिक तौर पर अगर देखा जाए ना, उनकी जनता से जाके पूछे तो वो बता देंगे कि हाँ भाई कितना पीछे हैं हम लोग, ठीक है। बेरोजगारी फैली, हड़तालें हुई, सिंपल सी बात है। आगे ये हुआ कि साम्यवादी और समाजवादी पार्टी जो थी इसने संघर्ष छेड़ दिया। किसके खिलाफ? ये जो जितने भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहे थे इसके खिलाफ में। अब इसमें एक बहुत बड़ा कृषक विद्रोह हो गया, हिंदू मुस्लिम सांप्रदायिक दंगे होने लगे, गैर कांग्रेसवाद का सिद्धांत आ गया, तो ये सारी चीजें इसमें ऐड हो जाती है, ठीक है बच्चों। अच्छा एक चीज मैं आपको और बता देता हूँ, ये जो गैर कांग्रेसवाद का सिद्धांत है ना बच्चों, ये आपसे दो मार्क्स में पूछा जा सकता है। बेसिकली था क्या? तो बेसिकली एक गैर कांग्रेसवादी नेता जिनका नाम था राम मनोहर लोहिया, ठीक है, इनका नाम था राम मनोहर लोहिया। तो इन्होंने जितनी भी कांग्रेस की विपक्षी पार्टी थी, जितनी भी पार्टियां थी, उन सभी से कहा देखो भाई कांग्रेस जो है ना वो इसलिए जीत जाती है क्योंकि उसके विपक्षी के जो पार्टी उसके वोट जो है वो बट जाते हैं। तो इसीलिए क्या करना चाहिए हमें कि हमें जो है एक साथ मिलकर गठबंधन बना के इसको हराना चाहिए। और फाइनली ये एक टाइम पे इंदिरा गांधी जी को हरा भी देते हैं। कब? 1977 में, जब जनता पार्टी की सरकार बनती है, लेकिन वो गठबंधन की होती है, बेसिकली वो चलती नहीं है, ठीक है। बेसिकली आपको समझना है कि गैर कांग्रेसवाद का सिद्धांत है, ये ये बात आ जाती है, ठीक है। आपको समझ में आ गया ना भाई कि 1960 के दशक को खतरनाक दशक क्यों कहा जाता है, चौथे आम चुनाव तक देश में कैसे बदलाव हो चुके थे, उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव तक कैसे बदलाव हो चुके थे, ठीक है। ओके बच्चों, अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो यहाँ से देख सकते हैं कि what kind of changes had taken place in the country till the fourth general election, या फिर how will you explain the uh, 1960s uh, दशक इज डेंजर्स, ठीक है ना। थोड़ी बेसिक से इंग्लिश बोल दी मैंने। ओके, पहले यहाँ पे आप इसको समझ लेना जो मैंने आपसे बोला है। देन अच्छा, ये पार्ट आप समझ लेंगे कि death of two prime minister during the two wars, economic crisis, devaluation of rupees and the many of their, यहाँ पे आप ये समझ सकते हैं। ओके भाई, चलो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। ये तो हो गया कि बदलाव कैसे हुए थे। अब इन बदलाव के बाद में जब 1967 के जब चुनाव हुए तो आखिर ये जो चुनावी परिणाम आए 1967 के, इसे राजनीतिक भूकंप की संज्ञा क्यों दी गई? तो भाई ये प्रश्न भी चार मार्क्स में, छह मार्क्स में आ सकता है, मेनली चार मार्क्स में आता है कि उन्नीस सौ सड़सठ के चुनावों को राजनीतिक भूकंप की संज्ञा क्यों दी गई, या फिर चौथे आम चुनावों के परिणाम क्या रहे, ये आ सकता है। आइए ध्यान से समझेंगे। तो फरवरी उन्नीस सौ सड़सठ में लोकसभा राज्य विधानसभा के चुनाव होते हैं बेसिकली। तो ये जो जब चुनाव होते हैं तो इसमें कांग्रेस पार्टी को बहुत ही ज्यादा गहरा धक्का लगता है, राष्ट्रीय स्तर पर भी प्रांतीय स्तर पर, जो कि अभी तक स्वतंत्र भारत के तीन आम चुनावों तक इसे नहीं लगा था, लेकिन चौथे आम चुनाव में इसे बहुत ही ज्यादा गहरा धक्का लगता है। क्या होता है भाई? तो होता यह है कि कांग्रेस जो होती है, कांग्रेस को जैसे तैसे लोकसभा लोकसभा में इनकी कंट्री में सरकार बनाने के लिए बहुमत तो मिल जाती है, लेकिन सीटें जो होती हैं और जो वोट होते हैं उनका अगर हम प्रतिशत और अनुपात देखें तो काफी रिकॉर्ड इनका खराब रहा है पहले तीन आम चुनावों के अनुसार, ठीक है ना। तो इसलिए कहते हैं कि इनको धक्का लगा। अब जैसे मान लेते हैं कि इंदिरा गांधी के मंत्रिमंडल के आधे से ज्यादा मंत्री जो थे वो हार चुके थे, ठीक है। कांग्रेस के बड़े बड़े दिग्गज नेता जैसे कि के कामराज, एस के पाटिल, अतुल्य घोष और के के बी सहाय, ये सभी अपने अपने एरिया से चुनाव हार चुके थे, ठीक है ना। तो क्या हुआ कि कांग्रेस के आधे से ज्यादा मंत्रिमंडल के जो मंत्री थे वो चुनाव हार गए। बड़े बड़े पार्टी के, ये कांग्रेस पार्टी के बड़े बड़े नेता, दिग्गज नेता जिनकी बहुत चलती थी, बहुत ही प्रभाव था इनका, वो भी चुनाव हार गए, ठीक है ना। तो टोटली अगर देखा जाए तो कांग्रेस के हाथों से तकरीबन तकरीबन बेसिकली टोटली है कि सात राज्य में उसकी पूर्ण बहुमत नहीं बनी और दो राज्य ऐसे थे जहां पे दल बदल की वजह से कांग्रेस पार्टी की सरकार नहीं बनी, यानी कि सात में तो पूर्ण बहुमत नहीं बनी और दो में तो पूरी तरीके से सरकार बनी ही नहीं, किसकी वजह से? दल बदल की वजह से दूसरी पार्टियों ने बनाई। ओके, नौ राज्य कौन कौन से थे भाई? क्योंकि सात तो हो गए जहां पे बहुमत नहीं मिला और दो में दल बदल की वजह से नहीं बना। तो एक था पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, मद्रास और केरल, जिसमें से मद्रास जो था यहाँ पे गैर कांग्रेसी दल जिसका नाम था द्रविड़ मुनेत्र कषगम, इसको एक बहुत, इसको पूर्ण बहुमत मिला। आगे चल के मैं आपको बताऊंगा कि जो डीएमके था उसके बाद में ये ए I D M K बनता है, बहुत सारी इसमें से पार्टियां निकलती हैं, ये भी आपको आगे समझाऊंगा नेक्स्ट जो आपका चैप्टर होगा, शायद आठवां चैप्टर है, ठीक है, तमिलनाडु के बारे में, उसमें आपको समझाना, ठीक है। आप यहाँ पे याद रखो कि मद्रास प्रांत में जब नाइनटीन सिक्सटी सेवन के राज्य विधानसभा के चुनाव होते हैं ना, तो पे कांग्रेस पार्टी की सरकार नहीं बनती, गैर कांग्रेस पार्टी जो पार्टी होती है द्रविड़ मुनेत्र कषगम, इसकी पार्टी बनती है, जो कि किसान के यहाँ पे काम करती थी। ओके, समझ में आ गया ना? राष्ट्रीय स्तर पे भी धक्का लगा, प्रांतीय स्तर पे भी। कांग्रेस को लोकसभा में बहुमत तो मिलेगा लेकिन सीट और वोट बहुत कम मिले, ठीक है। इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी की मंत्रिमंडल के आधे मंत्री कांग्रेस के दिग्गज नेता जैसे कि के कामराज तमिलनाडु से, एस के पाटिल महाराष्ट्र से, अतुल घोष बंगाल से, के वी साहब बिहार से, ये सभी चुनाव हार चुके थे। सात राज्यों में पूर्ण बहुमत मिला ही नहीं, दो राज्यों में दल बदल की वजह से कारण नहीं बना। मद्रास प्रांत में जो है वो द्रविड़ मुनेत्र कषगम की पार्टी सरकार बन जाती, ठीक है। आ गया समझ? अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के, वो इसी क्वेश्चन को जिस तरीके से मैंने आपको हिंदी में समझाया है, ऐसे समझ सकते हैं कि why is the general election result of 1967 called a political earthquake, ठीक है ना। तो क्यों इसको पॉलिटिकल अर्थक्वेक कहते हैं? जो इलेक्शन रिजल्ट है 1967, 67, ठीक है। And write the result of fourth general election, ठीक है ना, ये चीजें हैं। अब आप यहाँ पे देख सकते हो, अब आंसर जो है आप इन पॉइंट को रीड करके लिख लेना, ठीक है भाई। आप यहाँ से इसके आंसर को समझ सकते हो। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अभी तक हमने अपने चैप्टर का बच्चों अराउंड फिफ्टी परसेंट जो पार्ट है, अगर फिफ्टी भी नहीं किया तो फोर्टी परसेंट पार्ट हमने कंप्लीट कर लिया अराउंड पंद्रह मिनट के अंदर, ठीक है। और आई होप कि आप सभी को अभी तक का जो वीडियो मैंने आपको समझा वो समझ में आया होगा। जितना आपको वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो अपने सभी दोस्तों के साथ में, ठीक है बच्चों। और हाँ, सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में जो एक क्वेश्चन मैंने पूछा था, ठीक है ना, कि एक एक्यूरेट डेट क्या थी 1965 के युद्ध की, वो जरूर बताना और अपना फीडबैक भी देना कि जो मैं आपको समझा रहा हूँ वो आपको समझ में आ रहा है या नहीं। और जो बच्चे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसी वीडियोस के लिए। ओके, चलिए, ये तो हो गया एक तरीके से कि सोशल मीडिया का और लाइक शेयर सब्सक्राइब की बात, ठीक है ना, मेन कॉन्सेप्ट यहाँ से आता है। अब एक क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग है जो कि आपको बड़ा मजा आएगा समझने में, ठीक है। इसमें मैं आपको दो दो मार्क्स के दो क्वेश्चन समझाऊंगा अच्छी तरीके से, ठीक है ना। ये चार मार्क्स में आ जाता है, कई बार दो में भी आ जाता है।
क्वेश्चन हमारा ये है कि भाई 1970 के दशक की राजनीति में आया राम गया राम जुमला काफी ज्यादा चर्चित हुआ, वर्णन कीजिए। एक तरीके से ऐसे पूछा जा सकता है कि दल बदल के रूप में आया राम गया राम जुमला एक सही उदाहरण है, ये समझाइए, ठीक है ना। तो ऐसे ही पूछा जा सकता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये पता होना चाहिए कि दल बदल का मतलब क्या, ठीक है ना। तो दल बदल क्या होता है कि जैसे मान लेते हैं एक पार्टी ये है, एक पार्टी ये है और एक पार्टी ये है, इसका नाम ए है, इसका नाम बी है, इसका नाम सी है। तो ए पार्टी के कोई टोटल इन 10 सदस्यों में से एक सदस्य ऐसा है जो कि क्या करता है, तुरंत या फिर जल्दी जल्दी अपनी पार्टी को बदलने के लिए भारतीय राजनीति में आयाराम गयाराम शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। देखो दल बदल का मतलब क्या है, सिंपल सा आ गया समझ आपको। देखो सिंपल सा समझ लो कि जैसे ए पार्टी है, इसका कोई एक बंदा है 10 में से, उसने क्या किया, पहले इस बी पार्टी में चला गया, फिर सी पार्टी में चला गया बिना किसी से पूछे, ठीक है, बिना रेजिग्नेशन दिए हुए, तो इसको बोलते हैं दल बदल। बिना सदस्य की पार्टी, सदस्य, जो पार्टी का सदस्य होता है इसकी मर्जी से दूसरी पार्टी में शामिल होना, इसको बोलते हैं दल बदल, ठीक है ना। अब इसमें आया राम गया राम जुमला, ये जो शब्द है ये कैसे उपयोग में आया, अब आप इसे समझो। तो हुआ क्या था कि 1967 के जो आम चुनाव हुए, इसके बाद में कांग्रेस को छोड़ने वाले विधायकों में तीन राज्य, इसमें एक थे हरियाणा का, एक था मध्य प्रदेश और एक था उत्तर प्रदेश, ठीक है ना। तो यहाँ पे सरकार बनाने में अपनी भूमिका निभाई, ठीक है ना, यानी कि वे लोग जिन्होंने कांग्रेस छोड़ दी, ठीक है, और उसके बाद में हरियाणा, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में कुछ कुछ क्षेत्रों में अपनी सरकार बनाई, लेकिन पूरी तरीके से, ठीक है ना। तो हुआ क्या था इसी दौर में कि 1967 के जो चुनाव हुए हरियाणा में, तो हरियाणा के विधायक थे, इनका नाम था गयालाल, ठीक है ना। तो इन्होंने एक पखवाड़े में तीन बार अपनी पार्टी बदली, ठीक है ना। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। एक पखवाड़े का एक, एक मीनिंग हम ये कह सकते हैं कि मान लेते हैं कि 24 या फिर 48 घंटे, वैसे पखवाड़े का मीनिंग मुझे भी नहीं पता, लेकिन हम मान लेते हैं कि 24 घंटे के अंदर, ठीक है ना। तो ये पहले इस ए पार्टी में थे, ठीक, फिर ये बी पार्टी में गए, फिर ये सी पार्टी में गए। अब सारी चीजों को ध्यान से समझना। तो शुरुआत में जो थे ये कांग्रेस से यूनाइटेड फ्रंट में गए, ठीक है ना। मैं आपको एक बार डायग्राम बना लेता हूँ। बेसिकली ये थे कांग्रेसी सदस्य, तो ऐसे में क्या था, ये पहले कांग्रेस से गए यूनाइटेड फ्रंट में, ठीक है। और यूनाइटेड फ्रंट में थोड़ी देर रहे, बातचीत की, इनको लगा कि भाई यहाँ पे मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, तो इन्होंने फिर से मंशा जाहिर की कांग्रेस में लौटने की, तो ये वापस से फिर कांग्रेस में आ गए, ठीक है ना, एक ही दिन के अंदर। तो ऐसे में जब फिर ये कांग्रेस में लौट आए दूसरी बार, तब इन्होंने कहा यार कांग्रेस में फिर मजा नहीं आ रहा, तो 9 घंटे के अंदर इन्होंने फिर से दोबारा से यूनाइटेड फ्रंट में जाने की बात कही और ये फिर दोबारा से यूनाइटेड फ्रंट में चले गए। तो ऐसे में जब दूसरी बार, यानी कि एक तरीके से कह सकते हो कि जब यूनाइटेड फ्रंट से दूसरी बार कांग्रेस में शामिल होने की बात इन्होंने जाहिर की, तभी कांग्रेस के नेता जिनका नाम था राव वीरेंद्र सिंह, इन्होंने उन्हें लेकर चंडीगढ़ में एक प्रेस के सामने घोषणा कर दी कि गया राम अब आया राम है, ठीक है ना, गया राम अब आया राम। देखो सिंपल सा था क्या, ये एक कांग्रेसी पार्टी है और यूनाइटेड फ्रंट की पार्टी है। तो यहाँ पे जो विधायक था गयालाल, ठीक है ना, विधायक थे बेसिकली गयालाल, तो ये कांग्रेसी सदस्य थे। तो इन्होंने क्या किया भाई, मन नहीं लग रहा था इनका चुनाव के बाद में, तो ये चले गए यूनाइटेड फ्रंट में। भाई यूनाइटेड फ्रंट में रहे थोड़ी देर, भाई फिर से मन नहीं लगा तो आगे कांग्रेस में, फिर कांग्रेस यूनाइटेड फ्रंट में चले गए। फिर नौ घंटे हो गए, इन्होंने कहा यार, यार मजा नहीं आ रहा, एक काम करते हैं और देखते हैं भाई किसी से बोल के कि वापस जा सकते हैं क्या। तो उन्होंने फिर मनसा जाहिर की वापस जाने के पूरे तरीके से पहुंचे नहीं, लेकिन जब तक ये वापस आके आते तब तक चंडीगढ़ के जो व्यक्ति थे जिनका नाम था राव वीरेंद्र सिंह, इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और कहा कि गया राम अब तो आया राम हो गया, ठीक है ना। तो इसको बोलते हैं आया राम गया राम जुमला। ओके भाई, चलिए अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो यहां से देख सकते हैं कि आया राम गया राम जुमला was very popular in the politics of 1970s describe. तो पहले आप डेफिनेशन समझ लो कि आखिर मीनिंग क्या होता है दल बदल का, यानी कि पार्टी चेंज, ठीक है ना। उसके बाद में जो भी बातें यहाँ पे आती हैं आप उसे आसान तरीके से समझ लीजिए, ठीक है बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं आगे। अब आता है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन फाइव जो है ये एक ऐसा प्रश्न है बच्चों जिसमें से मैं ये समझता हूं कि आपके चार मार्क्स के दो क्वेश्चन, इवन छह मार्क्स के दो क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। ध्यान से समझना क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन ये है कि इंदिरा गांधी जी की असली चुनौती विपक्ष से नहीं बल्कि खुद अपनी पार्टी के भीतर सिंडिकेट से निपटना था। यानी कि इंदिरा गांधी जी के लिए उनकी जो कांग्रेस की पार्टी थी, कांग्रेसी पार्टी, ठीक है ना, तो उनके लिए सबसे बड़ी चुनौती ये नहीं थी कि जो विपक्षी पार्टियां उससे लड़ो, नहीं, उनके लिए सबसे बड़ी चुनौती थी कि कांग्रेस पार्टी के अंदर ही एक समूह है जिसको बोलते हैं सिंडिकेट। तो यही उनकी सबसे बड़ी चुनौती थी, ठीक है ना। अब जब ये चुनौती चली रही थी, विवाद चली रहा था, इतने में तत्कालीन राष्ट्रपति राष्ट्रपति के चुनाव जो कि 1969 में होते हैं, तो इन्होंने एक अहम भूमिका निभाई। ये जो राष्ट्रपति के चुनाव हुए 1969 में, इसने एक बहुत बड़ी अहम भूमिका निभाई इस सिंडिकेट के विवाद को और ज्यादा बढ़ाने के लिए। और फाइनली 1969 में जो कांग्रेस पार्टी थी वो दो भाग में पट, पट जा, बट जाती, एक कांग्रेस ओ बन जाती है, एक कांग्रेस आर बन जाती है। दोनों चीज आपको समझाऊंगा अच्छे तरीके से। तो वेल शुरुआत करते हैं बेसिस से, अपने कॉन्सेप्ट से कि कांग्रेस के विभाजन में इंदिरा बनाम सिंडिकेट क्या था, ठीक है ना। देखो हुआ क्या था कि 1966 में जब लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु हो जाती है तो ये जो सिंडिकेट के नेता होते हैं, पहले आप ना ये समझ लो कि भाई सिंडिकेट का मतलब क्या है। तो सिंडिकेट जो है वो कांग्रेस पार्टी के भीतर ही कुछ ताकतवर और प्रभावशाली नेताओं का एक समूह है जिनकी ज्यादातर कांग्रेस में चलती है, उनको बोलते हैं सिंडिकेट। अब सिंडिकेट ही वो व्यक्ति थे, वो समूह थे जिन्होंने 1966 के बाद में जब लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु हुई तो इन्हें प्रधानमंत्री के रूप में चुना और फाइनली 1967 के चुनावों में इन्हें जीत दिलाने में भी मदद की थी, ठीक है ना। तो इंदिरा गांधी जी को प्रधानमंत्री बनवाने में और कांग्रेसी सदस्य दल के नेता के रूप में चुनने में इनकी अहम भूमिका रही थी। बेसिकली इन्होंने इंदिरा गांधी जी को इसलिए चुना था कि ये नेहरू जी की पुत्री है, तो हो सकता है मतलब नेहरू जी की पुत्री तो हमें समर्थन तो मिल ही जाएगा सरकार बनाने के लिए, और इंदिरा गांधी जी को उतनी नॉलेज है नहीं राजनीति की, तो ऐसे में क्या होगा कि ये हमारी सलाह पर ही अमल करेंगी और सिंडिकेट के बनाए हुए रिश्ते पर ही रास्ता जो उस पर चलेंगी, उनकी बातें मानेंगी। लेकिन इंदिरा गांधी जी ने यहाँ पासा पलट दिया। इंदिरा गांधी जी ने सरकार और पार्टी के भीतर अपना एक अच्छा मुकाम, एक सख्त मुकाम बनाना शुरू कर दिया। अब इसकी वजह से क्या हुआ कि जो सिंडिकेट ये सोच के इंदिरा गांधी जी को पार्टी में लाई, शासन लाई, सरकार बनाने में मदद की, जो कि उनके रास्ते पे चलेगी, उनकी बताई बातों पे अमल करेगी, एक तरीके से उनकी हाथों की कठपुतली बनेगी। तो इंदिरा गांधी जी ने इनके इन सभी मंसूबों पर पानी फेर दिया। अब इसी वजह से इंदिरा गांधी जी और सिंडिकेट के बीच में एक हो गया बहुत ही बड़ा मतभेद, बहुत बड़ा तनाव। और जब ये तनाव चल ही रहा था, इसी दौरान 1969 में हुए राष्ट्रपति के चुनावों ने भाई बहुत ही ज्यादा, जैसे होता है ना कि हवन में चिंगारी लगा दी, तो यहाँ पे हवन में ज्वालामुखी फूंक दिया एक तरीके से। आइए समझाता हूँ कैसे। देखो हुआ क्या था कि 1969 के जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे जाकिर हुसैन, इनकी किन्हीं किन्हीं कारणों की वजह से आकस्मिक मृत्यु हो जाती है। अब मृत्यु होने के बाद में यानी कि उन्होंने अपना कार्यकाल पूरा नहीं किया, तो राष्ट्रपति पद जो खाली हो गया। अब इसके लिए होने थे चुनाव। अब चुनाव के रूप में सिंडिकेट के जो नेता थे इन्होंने कहा कि भाई इंदिरा गांधी जी के एक प्रतिद्वंदी हैं जिनका नाम है नीलम संजीवा रेड्डी, अगर हम इसे खड़ा करेंगे तो भाई किसी भी कीमत पे इंदिरा गांधी जी अपने किसी व्यक्ति को क्या कर सकते हैं कि अपना मत नहीं देंगे, क्योंकि पार्टी का नियम होता है कि पार्टी के जो मेन मेन अध्यक्ष होते हैं वो जो बताएंगे वही करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इंदिरा गांधी जी ने क्या किया, नीलम संजीवा रेड्डी को अपना जो बेसिकली समर्थन था वो नहीं दिया, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर मैंने इन्हें समर्थन दिया तो कहीं ना कहीं इंदिरा गांधी यानी कि उनकी खुद की सरकार संकट में आ जाएगी। तो इसीलिए उन्होंने उस समय के जो उपराष्ट्रपति थे जिनका नाम था वीवी गिरी, उनको अपना समर्थन दिया। और फाइनली जब दोनों के बीच में एक प्रणाली होती है जिसके तहत इनका चुनाव होता है, जिसको बोलते हैं समानुपातिक, ठीक है ना, समानुपातिक प्रणाली, और या फिर इसको कह सकते हो कि आनुपातिक प्रणाली, ठीक है ना, समानुपातिक या फिर आनुपातिक प्रणाली कह सकते हो। इसके अनुसार पर ही राष्ट्रपति का चुनाव होता है, ठीक है ना। तो राष्ट्रपति का चुनाव हुआ दोनों का, ठीक है ना, वोट वगैरह मिले इनको, हम नहीं बल्कि जो हमारे सांसद हैं उन्होंने चुना था। तो ऐसे में जो परिणाम आया तो वीवी गिरी इसमें विजयी रहे। बेसिकली ये जो उम्मीदवार थे दो तरीके थे, एक स्वतंत्र थे वीवी गिरी और एक एक जो संजीवा रेड्डी थे ये एक पार्टी के उत्तराधिकारी के उम्मीदवार थे, ठीक है ना, वो पार्टी के थे और वो तो वैसे उपराष्ट्रपति है तो पार्टी से लेना देना नहीं था, इसीलिए स्वतंत्र बोलते हैं, ठीक है। तो जब ये परिणाम आए तो भाई सिंडिकेट ने ना आरोप लगा दिया इंदिरा गांधी पे। भाई क्या आरोप लगाया? आरोप ये लगाया कि आपने पार्टी के निर्देशों के विरुद्ध अपना मतदान किया, विरुद्ध जो है राष्ट्रपति को अपना मत दिया है, तो ऐसे में पार्टी के नियमों के खिलाफ जाने के लिए हम आपको पार्टी से निष्कासित करते हैं। तो इसीलिए फाइनली 1969 के राष्ट्रपति चुनाव के बाद में कांग्रेस पार्टी टूट जाती है। अब पार्टी जब टूटी तो कांग्रेस जो थी वो दो पार्ट में बट गई, ठीक है। कौन कौन से? पहली कांग्रेसी पार्टी बनी आर. आर का मतलब होता है रिक्विजिस्ट, ठीक है, जिसको रिक्विजिनिस्ट जिसको हम बोलते हैं इंदिरा गांधी जी की सरकार। देखिए ना, जैसे इंदिरा गांधी जी की सरकार है तो उसमें क्या आ रहा है, इंदिरा, यानी कि इंदिरा गांधी, इसका मतलब क्या है, आर आ रहा है ना इंदिरा गांधी जी में, आप आर याद रख लो, ठीक है ना। अब सिंडिकेट की जो कांग्रेस थी उसको बोलते हैं कांग्रेस ओ, ठीक है ना, कांग्रेस ओ यानी कि ऑर्गेनाइजेशन। तो ऐसे आप याद रख लोगे ना कि कांग्रेस पार्टी कैसे टूटी कि भाई 1969 के राष्ट्रपति चुनाव थे उससे टूट जाती है और फाइनली दो पार्ट में बट गई, आर यानी कि इंदिरा और सिंडिकेट यानी कि ओ, ठीक है ना, ये बात यहाँ पे आ जाती है। तो ये पूरी की पूरी कहानी है कि आखिर क्यों वो पार्टी जो कई सालों से एक रूप में चली आ रही थी वो 1967 के चुनाव के बाद में फाइनली 1969 तक आते आते दो पार्टों में बिखर जाती है। क्या कहानी थी उसकी, इंदिरा बनाम सिंडिकेट का क्या मतलब था और 1969 के राष्ट्रपति चुनाव क्या रहे थे, क्या परिणाम निकले, क्या प्रक्रिया थी, सारी की सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी बच्चों। चलिए अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो यहाँ से देख सकते हैं, आप ध्यान से समझना पहले क्वेश्चन को। Indira Gandhi's is real challenge was not deal with the opposition but the syndicate within her own party is was one of the most challenge in which the election of then president played an important role. Describe, ठीक है ना। तो क्वेश्चन में थोड़ा सा हो सकता है वर्ड इधर उधर हो गया हो, ट्रांसलेशन करने में हो जाता है, बाकी आप जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ वो आप समझ लेना इस तरीके से, ठीक है ना। तो कांग्रेस स्प्लिट टूटना, इंदिरा वर्सेस सिंडिकेट, सिंडिकेट का मीनिंग, रोल, अनदर जो पॉइंट है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। क्या बच्चों आ गया समझ में? दूसरे पार्ट को यहाँ पे समझेंगे कि 1969 के जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस होते हैं उसमें क्या कहानी यहाँ पे बनती है, वो कहानी भी आप यहाँ से समझ सकते हैं बच्चों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए 26 मिनट हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, 27 मिनट, जिसमें हमने अपने इस चैप्टर का अभी तक 80% पार्ट हमने कंप्लीट कर लिया, ठीक है बच्चों। अगर 80% पार्ट अभी तक आपको समझ में आया तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट बॉक्स में फीडबैक देके जरूर जाना, ठीक है ना। देखो जितना हो सकता है ना कि एकदम इजी से इजी वे में, कम टाइम में इजी से इजी वे में समझा देना, वो मेरा मेन कॉन्सेप्ट है जो कि मैं आपको अच्छे से समझा भी देता हूँ, ओके। और जहां तक मुझे लगता है कि इतनी आसान तरीके से तो किसी 10वीं के बच्चे को भी समझ में आ जाएगा, फिर आप तो 12वीं के बच्चे हो, आपको तो इतनी मैच्योरिटी हो ही, हो ही चुकी होगी, है ना।
चलिए अभी दो क्वेश्चन हमारे और बचते हैं, उनको देख लेते हैं। अब देखो यहाँ पे मैं क्या करना है, क्वेश्चन हमारे सामने ये है कि 1971 के चुनावी मुकाबले का वर्णन कीजिए। देखो 1967 में चुनाव होते हैं, उसके बाद में चार साल के अंदर ही, ठीक है ना, 1971 में फिर एक बार दोबारा चुनाव होते हैं। तो ये जो मुकाबला था ये था क्या और इसके क्या परिणाम निकले, दो क्वेश्चन है। मुकाबला किन किन पार्टियों के बीच में था, कैसा मुकाबला था, ठीक है, और उसके बाद में इस मुकाबले के यानी कि 1971 के जो चुनाव हुए इसके क्या परिणाम निकले थे ये बताना, ठीक है। आप सभी को तो पता ही है कि 1967 के चुनाव कांग्रेस के लिए काफी खतरनाक थे, ठीक है ना। बात ये आती है कि चुनावी जो मुकाबला था 1971 के चुनाव का, ये हुआ था फरवरी 1971 को। मैंने आपको देखो मंथ भी बता दिया, एक एक्यूरेट डेट तो नहीं लेकिन मंथ आपको तो समझ में आ गया ना। देखो अभी जो चुनावी मुकाबला था ये बेसिकली जो नई कांग्रेस थी जिसे हम बोलते हैं कांग्रेस आर, इसके विपरीत लग रहा था। क्यों भाई? क्योंकि नई जो कांग्रेस थी ये अभी कमजोर थी, केवल इंदिरा गांधी जी थे, कुछ और बंदे थे, लेकिन सिंडिकेट पहले से ज्यादा मजबूत था। तो ऐसे में यानी कि कांग्रेस आर जो थी, यानी कि इंदिरा गांधी जी की कांग्रेस, वो 1971 के चुनाव में ऑलरेडी पहले से ज्यादा कमजोर थी ही अंदरूनी तौर पे। इवन इसी में एक और जो संगठन बना उसने बहुत बड़ा दबाव डाला, ग्रैंड अलायंस। बेसिकली जितनी भी बड़ी बड़ी गैर साम्यवादी और गैर कांग्रेस पार्टी, गैर कांग्रेसी जो विपक्षी पार्टी थी, उन्होंने क्या किया, गठबंधन बना लिया और कहा कि जो नई कांग्रेस बनी है इंदिरा गांधी जी की, हम उसे जीतने ही नहीं देंगे, ठीक है। अब इसी संबंध में एसएसपी, पीएसपी, भारतीय जनसंघ, स्वतंत्र पार्टी, भारतीय क्रांति दल, अन्य पार्टियां जो थी वो सभी एक ही छतरी के नीचे आएंगे, जिन्होंने ये कहा कि हम कांग्रेस की, इंदिरा गांधी की जो कांग्रेस आर है उसे जीतने ही नहीं देंगे। अब जो नई कांग्रेस थी इसके पास तो एक मुद्दा था, एक एजेंडा था, एक कार्यक्रम था, लेकिन ग्रैंड अलायंस के पास नहीं था। बेसिकली ग्रैंड अलायंस के पास कोई मुद्दा नहीं था, कोई एक एजेंडा नहीं था, कोई कार्यक्रम नहीं था, उनके पास बस एक ही मुद्दा था, क्या भाई, कि इंदिरा हटाओ, देश में विकास लाना है तो इंदिरा हटाओ। ये ग्रैंड अलायंस में जितनी भी पार्टियां शामिल थी उनका कहना। लेकिन इंदिरा गांधी जी के सामने एक अच्छा नजरिया था, वो क्या, इंदिरा गांधी जो थी इन्होंने गरीबी हटाओ का नारा दिया, ठीक है, और इन्होंने कहा कि ये जो विपक्षी पार्टी है इनके पास में कोई भी मुद्दा नहीं है, कोई भी एजेंडा नहीं है, कोई अच्छा कार्यक्रम नहीं है, बस ये चाहते कि इंदिरा यहाँ से हट जाए। लेकिन इंदिरा गांधी जी ने कहा कि मेरे पास एक मुद्दा है, मैं इस देश से गरीबी को मिटाना चाहती हूँ। अब जब इन्होंने कहा कि गरीबी को मिटाना चाहती हूँ, तो इसी वजह से वे लोग जो ऑलरेडी गरीब थे, वंचित तबके के थे, खास करके भूमिहीन किसान हो गए, दलित हो गए, आदिवासी हो गए, अल्पसंख्यक हो गए, महिलाएं हो गई, बेरोजगार हो गए, तो इन्होंने अपना समर्थन ज्यादा से ज्यादा इंदिरा गांधी जी को दिया। अब जब समर्थन दिया तो चुनाव में सिंपल सी बात है जीत ही जाएंगी। इन्होंने और भी कदम उठाए थे गरीबी हटाओ के नारे के रूप में, जैसे कि सार्वजनिक क्षेत्र की समृद्धि, यानी कि जो सार्वजनिक क्षेत्र है उनको और ज्यादा बढ़ाओ जिससे लोगों को रोजगार मिले, ठीक है। भूस्वामित्व हो गया, शहरी संपदा जो हो गई इसका परिसीमन किया गया, आय के तौर पे, रोजगार के तौर पे थोड़े अधिक से अधिक अवसर प्रोवाइड कराए गए नागरिकों को, साथ ही प्रीवी पर्स की समाप्ति कर दी गई, ठीक है ना बच्चों।
तो इन सभी वजह से, इंदिरा गांधी जी के इन सभी कार्यों की वजह से क्या हुआ कि 1971 के जब चुनाव हुए तो लोग इनसे प्रभावित हुए, ठीक है ना, चार साल में इन्होंने जो काम किया था, और उसी वजह से 1971 का जब चुनाव होता है तो परिणाम स्वरूप ये जीत जाती है, ठीक है ना। तो देखो 1971 के नाटकीय चुनाव के परिणाम के रूप में कांग्रेस आर और सीपीआई गठबंधन को इतने वोट और सीटें मिली जितनी उन्हें आम चुनाव में नहीं मिली। यानी कि एक तो थी कांग्रेस आर, ठीक है, और जो एक दूसरा गठबंधन था सीपीआई गठबंधन, तो इन दोनों को मिला के इतनी ज्यादा सीटें मिली जो इन्हें अभी तक नहीं मिली। जैसे कि गठबंधन को अगर हम मान लेते हैं तो अराउंड 375 सीटें मिली, टोटल 375 सीटें अर्थात 48.4 वोट मिले, यानी कि टोटल पचास उनचास परसेंट मान लेते हैं, ठीक है। अब इस गठबंधन में से केवल हम कांग्रेस आर की बात कर लें पार्टी की, तो उसे तीन सौ बावन सीटें मिली, यानी कि 44% वोट केवल कांग्रेस पार्टी को मिले, जो अभी तक टोटल चार आम चुनावों में ऐसा नहीं हुआ। जबकि अभी की जो कांग्रेस थी वो दो पार्ट में ऑलरेडी डिवाइड हो चुकी थी, ठीक है ना। अब देखो वो कांग्रेस जो सिंडिकेट थी उसने क्या किया, मतलब जब टूट गई तो सिंपल सी बात है, इसको मात्र सोलह सीटें मिली, ठीक है ना। वो भी कहां कहां से मिली होंगी, एक दो तमिलनाडु से, एक दो बिहार से, एक दो महाराष्ट्र से, बस, और कहां से मिलेगी, यहीं से मिली होंगी तीन राज्यों से। अब महाजोट यानी कि जो ग्रैंड अलायंस था जिसे महाजोट बोलते हैं, मात्र इसको चालीस सीटें मिली और इन सभी के परिणाम स्वरूप ये जो नाटकीय फैसला आया, नाटकीय चुनाव हुए बेसिकली, इसके बाद में नई कांग्रेस यानी कि इंदिरा गांधी जी की कांग्रेस आर ने अपना दबदबा जमाना शुरू कर दिया। एक तरीके से इंदिरा गांधी जी जिस चीज के लिए, जिस ओहदे के लिए, जिस प्रसिद्धि के लिए पार्टी में शामिल हुई थी, देश की सेवा के लिए, वो यहाँ पे फाइनली अब करने के लिए तत्पर थे, क्योंकि सिंडिकेट नाम का एक समुदाय कांग्रेस से पूरी तरीके से निकल चुका था। ठीक है बच्चों, आगे समझ। चलिए अब यहाँ पे आप समझ लेना बाकी की जो बातें मैंने आपको बताई हैं कि चुनाव मुकाबला था क्या, ठीक है ना, प्रक्रिया क्या थी, प्रक्रिया के बाद में क्या इसके परिणाम निकलते हैं, वो सारी चीजें ओके। अच्छा, अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो यहाँ से देख सकते हैं कि describe the election contest of 1971 and writes its result. तो वो कब थे 1971 के चुनाव, ये थे फरवरी में। आखिर ये इलेक्शन किस तरह से हुए, ठीक है ना, कौन कौन सी पार्टी थी, क्या क्या बेसिकली कॉन्फ्लिक्ट हुआ, वो सारी चीजें। एंड देन इसके बाद में क्या यहाँ पे इसके परिणाम निकलते हैं, dramatic election result of 1971, that's all. Okay, now the last question was that कि लास्ट क्वेश्चन बच्चों हमारा चार मार्क्स का कि 1971 के जो चुनाव हुए थे तो इसमें बेसिकली इंदिरा गांधी जी ने बहुत काम पहले कर लिए थे, जिसकी वजह से ये बहुत ज्यादा इन्हें वोट वगैरह मिले, और इसके बाद भी इन्होंने कुछ काम किए थे। तो हमें ये बताना कि 1971 के चुनावी परिणामों के बाद में इंदिरा गांधी जी की उपलब्धियों का वर्णन कीजिए, ठीक है ना।
तो उपलब्धियां क्या रही इनकी वो हमें बतानी है। तो भैया सबसे पहली उपलब्धि ये रही कि इन्होंने 1971 के चुनाव से पहले जो गरीबी हटाओ का नारा दिया था ना, इसकी वजह से समाज के जितने भी गरीब तबके के, गरीब और निचले तबके के लोग थे, उन्होंने इन्हें, उन्होंने इन्हें समर्थन दिया और ये फाइनली जीती। इस वजह से मात्र गरीबी हटाओ नारे की वजह से, पहला पॉइंट। दूसरा ये कि चुनाव के बाद में जब बांग्लादेश संकट आया, ठीक है ना, आप सभी को पता है 1971 का जब भारत और पूरी पाकिस्तान का युद्ध होता है, सॉरी पश्चिमी पाकिस्तान का जब युद्ध होता है, तो ऐसे में बांग्लादेश नया देश बनता है। तो इस युद्ध में क्या होता है, 1970 वाले बने भारत में जीत ही जाता है और इस युद्ध के जीत का श्रेय एवं एक नए देश बांग्लादेश के बनने का श्रेय किसको जाता है, इंदिरा गांधी जी को। उन्हीं के शासनकाल में ऐसा हुआ था, इसीलिए उनकी प्रतिभा में पूरे देश के लिए देखा जाए, पूरे देश के लोग उन्हें उनकी प्रतिभा में चार चांद और लग चुके, ठीक है ना। अब यहाँ पे हालांकि बात तो हो जाती है कि पार्टी के बीच में देश के अंदर की बात, लेकिन जब बात आती है देश के बॉर्डर की, देश के हित की, देश की रक्षा की, तब चाहे विपक्षी पार्टी ही क्यों ना हो, वो भी देश के हित की बात करती है। उस टाइम वो भी भूल जाती है कि हम पार्टी हैं या नहीं, ठीक है ना। तो इसीलिए इंदिरा गांधी जी की इस बात की प्रशंसा, जीतने की प्रशंसा युद्ध में, ठीक है ना, हालांकि वो तो नहीं गई थी लड़ने, लेकिन उनकी जो निर्णय थे उन सारी चीजों को देखा जाए तो पार्टी ने इनकी प्रशंसा की। ओके, अब 1972 में विधानसभा चुनाव हुए और इन चुनावों में जो कांग्रेस आती है वो जीत जाती है, ठीक है। इंदिरा गांधी जो थी, इन्होंने इन्हें बेसिकली एक गरीब के रूप में, एक वंचित के रूप में रक्षक के लिए देखा गया, यानी कि जो गरीब हैं, जो वंचित रक्षक, वंचित लोग हैं, इनके रक्षक के रूप में इन्हें देखा गया। ओके, तो समझ में आ गया आप सभी को कि गरीब और वंचितों के रक्षक के रूप में इनको देखा गया। एंड then अब यहाँ पे अन्य कदम भी उठाए इन्होंने, क्या क्या, जैसे कि सार्वजनिक क्षेत्र की समृद्धि की, जिससे लोगों को क्या हुआ, लोगों को बहुत ज्यादा रोजगार मिले। भूस्वामित्व और शहरी संपदा का परिसीमन कर दिया, जिससे कोई कितना भूमि रख सकता है, कैसे होगा, वो सारे निर्णय ले लिए। साथ ही आय के संबंध में और रोजगार के अवसर के संबंध में ज्यादा से ज्यादा लोगों को रोजगार देने की बात की और किया भी, और साथ ही प्रीवी पर्स के समाप्त किया, ठीक है ना। और उसके बाद में इसके फलस्वरूप इंदिरा गांधी जी की जो कांग्रेस आज थी उसका दबदबा फाइनली यहाँ पे कायम जो है वो हो जाता है। और इसी वजह से 1975 के नहीं, एक सेकेंड, नहीं नहीं नहीं, बेसिकली होता क्या है कि 1975 तक आते आते ना इनका विरोध होने लगता है बहुत ज्यादा, ठीक है। तो ये क्या करती हैं कि आपातकाल लगा देते हैं, जो कि हम नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 6 में आपको पढ़ाएंगे आपातकाल के बारे में, ठीक है ना। तो आपातकाल जब लगा देती है तो 1977 में जब चुनाव होते हैं ना, तो इनकी सरकार गिर जाती है, जनता पार्टी की सरकार बनती है, जो कि तकरीबन 11 से 18 महीने रहते हैं, शायद 11 या 18 याद नहीं होता, उसी उसी चैप्टर में आपको बता दूंगा, ठीक है। बाकी बातें आप यहाँ पे समझ लो इंग्लिश मीडियम के कि write the achievements of Indira Gandhi after the 1970 election results. तो जो भी पार्ट्स हैं वो पार्ट आप यहाँ से समझ लो, हर एक पॉइंट को अच्छे तरीके से मैंने लिखा हुआ है और ये सारी चीजें यहाँ पे हो जाती है, ठीक है बच्चों।
तो हमने मात्र 37 मिनट के अंदर में हमने अपना जो आज का चैप्टर है ये बहुत अच्छी तरीके से समझ लिया है, ठीक है बच्चों। और आई होप कि आप सभी को आज का जो आपका चैप्टर है चैप्टर नंबर फाइव, एक सेकंड, चैप्टर नंबर फाइव जिसका नाम क्या है, आ, हाँ, भारत में दल और दलीय व्यवस्था, ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। आपको वीडियो अच्छा लगा है तो एक सेकेंड, एक अच्छा सा कंटेंट उठा लेते हैं पहले। हाँ देखो, अगर अभी तक की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो आपने करना है क्या, जितना हो सके उतना इस वीडियो को लाइक करो। जितना ज़्यादा लाइक करोगे उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ेगा ऐसी वीडियोस को बनाने के लिए। और हो सके तो जितना हो सके शेयर भी कर दो अपने दोस्तों के साथ में, ताकि वो भी इस वीडियो को देख के अपने एग्जाम की तैयारी कर सकें। और हाँ, सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में मुझे एक सवाल का आंसर देके जरूर जाएंगे जो मैंने आपसे पूछा था कि 1965 का जो युद्ध था एक्यूरेट किस डेट को हुआ था। अगर आपको पता है तो बता देना, और कब से कब तक चला था ये भी पता है तो ये भी बता देना, ठीक है बच्चों। बाकी कमेंट बॉक्स में आप सभी अपना फीडबैक भी देना जो मैंने आपसे पूछा था, और कि आपको जो समझ में आया या नहीं उसके बारे में अपना फीडबैक दे देना, ठीक है, ताकि मुझे समझ में आ जाएगा कि भाई मेरी मेहनत कैसी रंग ला रही है। ओके बच्चों, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।